नमस्कार प्रेदर्शकों आपका स्वाधत है मैं हूं सायान जुली आपकी ठारुकार रीडर और मैं लेकर आई हूं एप्रिल 2017 का सप्ता है एक भविश्य फल और धेर सारी रेमिडीज और मैं बताऊंगे यह सप्ता आपके लिए कैसा रहेगा हेल्थ, ट्रैवल, फिनांस और रिलेशन्शिप्स में तो चले आगे बढ़ते हैं और सुनते हैं भविश्य की कहानी ठैरो की जुबानी टैरो के भविश्य के सफर में हमारी पहली राशी है एरीज, मेश, चले देखते हैं मेश राशी वाले जातको की किसमत में कौन से तीन ठैरो काज निकलते हैं प्रोफेशनल फ्रंट पर मेश राशी वाले जातको अगर पहले हम ये जान लें कि हम कहां पर हैं और हम किस दिशा में जा रहे हैं तो हमें क्या और कैसा करना चाहिए इसका बहतर निर्नाय कर सकते हैं और दिस वीक मेश राशी वाले जातको आपको important महत्वपूर निर्नाय decisions लेनी होंगे चाहे वे career front पर हो या partnership या professional relationships में हो आप बहुत चिंतन मंथन करने के बाद ये निर्नाय लें क्योंकि ये आपके भविश्यपत बहुत गहरा असर डालेगा, impact करेगा इस वीक legal affairs में दीले है, कठिन परिस्तितियों का सामना करना पर सकता है, आप double dealing से साफधान रहें कोई आपको दोखा दे सकता है, जिसके कारण loss होने की संभावना है यदि आप wood, transport, steel, paint, chemical industry से जुड़े शेत्रों में व्यस्त हो, तो यह साफधान वीक रहेगा आपके लिए, health area में headaches होने की संभावना है, travel area में business trip on है emotional front पर मेश राशी वाले जादपो, मन में है, जो साफ साफ कह दो, फैसला फासले से बहतर होता है सही कहाना, आपका lucky color है blue, और ठारो ठिप आपके लिए, अपने घर से नकार आत्म कुर्जा दूर करने के लिए, एक निम्बू एक ग्लास पानी में रखें, हर शनिवार बदल दें, घर से नकार आत्म कुर्जा दूर होगी जरूर, ट्राइ करें चारो के सुहाने सफर में हमारी अगली राशी है टॉरस, व्रिशव, चले देखते हैं यह सप्ता, कैसा रहे दा, व्रिशव राशी वाले जात को के लिए, इन तीन चारो कार्ज के जर्ये प्रोफेशन फ्रन पर ब्रिशव राशी वाले जात को दूसरा मौका सिर्फ कहानिया देती हैं, जिन्दगी नहीं और दिस वीक व्रिशव राशी वाले जात को आपके सामने मौके अफसर पेश होंगे, जॉब चेंज या करिया चेंज के, यह सही समय है, पॉजिटिव पीरिट है रिस्क लेने का, कुछ चैलेंजिंग करने का, जिन्दगी दूसरा मौका नहीं देगी, तो चले आगे बड इस वीक आप किसे योगी या से कर्मी कॉपरेट करेंगे और आप किसे हायता करेंगे, यदि आप मेडिकल ठीचिंग, फार्मस्यूटिकल, मेडिल, फैशन इंडस्टी से जुड़े शेत्रों में व्यस्त हो, तो यह सप्ता उत्तम रहेगा आपके लिए, हेल्थ एरिया में पैरों में दर्ध होने की समस्या सता सकती है, फ्रावल एरिया में हॉलिडे ट्रिप के प्लान्स बने हुए हैं, इमोशन फ्रांट पर दिशव राशी वाले जात्पो, आप सोचते थे कि लव थी चोट करते हैं, पर कुछ खामोशियों के जक्म तो और भी गहरे निकले, सह जिससे पती पत्नी में होने वाली नोग जोग दूर हो जाती है, छे चड़ो वाली मेपल विंट्चाइम, अपने घर के उत्तर पच्छिन दिशा के कोने में लगाएं, इससे प्रेम और सोभागय में व्रिदी होती है, और दूर भागय का प्रभाव कम होता है, चले मेपल है खास इसपस्दा मिथुनराशी वाले जातपों के लिए इन्स चैनों काज के जर्यें पो दो अगर हैं तो आप भश्विश्य में रह रहे हैं यदि आप शानती चित थे तो आप वरतमान में रह रहे हैं, लेकिन लेकिन, दिस वीक, मित्खुन रआशी वाले जात को, आप नेराश है, प्रोफेशनल प्रण पर भी और प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स में भी, चाहें आप नौकली पेशा हो या व्यक्शाई, आपके प्रिफेशनल फ्रंट पर लाक करें वे आपको सही गाइदेंस और रास्ता दिखाएंगे यदि आप मीडिया ठेक्स्टाइल फैशन टीचिंग या लेदर इंडस्ट्री से जुरे शेत्रों में कारियों में व्यस्थो तो यह वीक साफधान वीक होगा आपके लिए हेल्थ एरिया में शोल्डर और नेक पेन होने की संभावना है फ्रावल एरिया में बिजनस ट्रिप आन है इमोशन फ्रंट पर मितुन राशी वाले जाज को जीवन में सुखी रहने के लिए दो शक्तियों की जरूरत होती है एक सहन शक्ति और दूसरी समझ शक्ति सही कहाना आपका लखी कलर है पिंग और ठारो टि ध्यान रखें चेक करें आप तैरो के सुहाने सफर में हमारी अगली राशी है कैंसर कर्क चले देखते हैं क्या है खास इस अफ़ता कर्क राशी वाले जाटकों के लिए इन धीन शारो कार्स के जरिए प्राशी वाले जाटकों हर एक व्यक्ति को अपनी जिंदगी ऐसे जीनी चाहिए कि भविश्य में कहीं ना कहीं उसके सपने और हकिकत मिल जाए और दिस वीक करकराशी वाले जात को यही हुआ है और हो रहा है सपने हकीकत में तबदील हो रहे हैं कोई भी सपना चमतकार से हकीकत नहीं होता उसके लिए आपने कठोर इच्छा शक्ती और कठिन परिश्रम किया है भविश्य के लिए एक सुन्दर निर्मान किया है यह सपना आप अपने फील्ड ओफ वर्क में स्पेशलाइज और एक्सेल करेंगे लेकिन लेकिन करकराशी वाले जात को आप अतीत में प्रोफेशनल रिलेशन्शिप्स के प्रॉब्लम्स समस्याओं में मत उल्जो उन्हें सुज़्धाने के प्रयास करो यह जरूरी है ओपि सब्सक्राइब कोचिंग खेमिकल इंडस्ट्री से जुरेक कामों में व्यस्थ हो तो यह वीग सक्सेस्फुल वीग होगा आपके लिए हेल्ट एरिया में नेत्र संबंदित परिशानियां सता सकती हैं क्राविल एरिया में हॉलिडेय ट्रिप के प्लाइन्स बने हुए हैं पर करक्राशी वाले जात को कद्र होती है इंसान की जरूरत पढ़ने पर ही बिन जरूरत तो हीरे भी तिजोरी में रखे जाते हैं सही कहाना आप कलर की कलर है और ठारो ठिप आपके लिए गुड और घी की धूप को अगनी होतरी सुगन कहते हैं जो घर पर दिखाने से नक अपर में हमारी अगली राशी है लियो सी चले देखते हैं यह सब्ता कैसा रहेगा सी राशी वाले जात को के लिए इन थी चारूकार्ट के जरीए प्रोफेशनल प्रांट पर सी राशी वाले जात को परिस्तित्यों का मुकाबला करके ही जीत हासल की जा सकती है और दिस वीक सी राशी वाले जात को अतीत पास्ट के प्रॉब्लम्स ओन है जो बाधाएं अबस्टिकल्स क्रियेट कर रहे हैं परिस्तित्यों को यदी सई धं से हैंगल किया जाए उनका मुकाबला किया जाए तो आपकी जीत निश्चित है थोड़ा स्ट्रगल पीरियड ओन है लेकिन आप जीत का स्टैंप लगा ही लेंगे इस अपता आपकी इंटुएशन स्ट्रॉंग होंगी आप उन पर गौर करें वे आपको सही मदद और गाइद जरूर होगा यदि आप मीडिया, टीचिंग, टेक्स्टाइल, फैशन, मेटल इंडस्टी से कनेक्टिद करियर में हो तो यह वीक फुल्फिल्मेंट वीक होगा आपके लिए हेल्थ एरिया में बैक पेन होने की संभावना है ट्रावल एरिया में हॉलिडे प्लाइन्स बन इमोशन सांग पर सी राशी वाले जातों कभी कभी रिष्टे की कीमत वो लोग समझा देते हैं जिनसे हमारा कोई रिष्टा नहीं सही कहाना आपका लखी कलर है पीच और ठारो ठिप आपके लिए यदि मान समान की कमी है तो संडे के दिन चावल और मिश्री बहते जल में प्रवाहित करें और थोड़ी मिश्री और चावल सफेद कपड़े में बांग कर किसी गरीब को दान करें मान सम्मान प्राफ्थ होगा और बड़ेगा भी ज़रूर ठारो के सुहाने सफर में हमारी अगली राशी है वर्गो खन्या चले देखते हैं कन्या राशी वाले जात्कों की किस्मत में कौन से तीन ठारो कार्ज निकलते हैं प्रोफेशनल फ्रन पर कन्या राशी वाले जात्कों जो अपने कदमों की काभियत पर विश्वास रखते हैं वो ही अक्सर मन्जिल पर पहुंचते हैं और दिस वीक कन्या राशी वाले जात्कों आपका आत्म विश्वास दृर्ड संकल्प आपको मन्जिल पर पहुंच ज यदि आप घर को बेस बना कर कारिय कर रहे हो तो प्रोजेक्ट सक्सेस्फुल होंगे, नौक्री पेशा वर्ट प्रमोशन या सालरी हाई के योग है, व्यवसाई आई के नई स्क्रोद पेश होंगे, लेकिन लेकिन करियाराशी वाले जात को आप किसी परिस्तिती सिचुएश को आप निप्टा लेंगे, यदि आप ग्लास मेटल टीचिंग टेक्स्टाइल, मेडिकल इंडास्ट्री से जुड़े शेत्रू में काम कर रहे हो, तो यह वीक फ्रूटफुल वीक होगा, आपके लिए हेल्थ एरिया में कोल्स और कॉफ्स होने की संभावना है, ट्रावल एरिया में हॉलिडे प्लाइन्स बने हुए हैं, इमोशन फरंट पर कन्या राशी वाले जात को शालीन त्या से जुका हुआ सिर्थ, शरम से जुके हुए सिर्थ से लाखो दर से बहतर है, सही कहाना, आपका लखी कलर है येलो, और थारो टिप आपके लिए, मोर पंक को घर में किसी ऐसी जगां पर रखना चाहिए, जहां से वो आसानी से दिखाई देता रहे, ऐसा इसलिए करें, क्योंकि मोर पंक घर में अचानत आने वाली परिशानियों को और मौजूद बखारात्मक शक्तियों को नश्ट कर सकारात्मक उर्जा यानी पॉजिटिव एनेजी का संचार करता है, चले मोर पंक लगाएं ठारो के रस्में सफर में हमारी अगली राशी है लिब्रा, तुला, चले देखते हैं यह सब्ता, कैसा रहेगा तुला राशी वाले चापकों के लिए, इंधीन ठारो कार्ट्स के जरिए प्रोफेशनल प्रांट पर तुला राशी वाले जात को एक बड़ी गलती जो लोग करते हैं, वो है अपने उपर किसी रूची को थोपने का प्रयास करना आप अपने जनून को नहीं चुनतें, आपका जनून आपको चुनता है और दिस विग तुला राशी वाले जात को गलतीयां तो हुई है करियर च्वोईस में जिस व्यक्ति ने कभी गलती नहीं की है, उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की है गलती सुख धारें और आगे बढ़ें प्रोफेशनल प्रांट पर लाक ओफ अंदेस्टैनिंग और ट्रस्ट चल रहा है जिसके कारण बाद विबाद और तनाव बढ़ने के योग है नौक्री पेशवर्ख स्तान तरंग ट्रांसफर के योग है विवसाई न्यू स्थार और बिजनेस का जिंडिकेट कर रहे है यदि आप फूर्ट पैकेजिंग, ट्रांसपॉर्ट, स्थील, कंस्ट्रक्शन, केमिकल इंडस्ट्री से जुरे कारियों में व्यस्तो तो यह वी थोड़ा स्ट्रेस्फुल वीक रहेगा आपके लिए हेल्थ एरिया में हैरेक्स होने की संभावना है ट्रावल एरिया में हॉलिदे ट्रिप आन है इमोशनल प्रांट पर तुलाराशी वाले जात को जिन्दगी में सब लोग विश्टेदार या दोस बन कर ही नहीं आते कुछ लोग सबक बन कर भी आते हैं सही कहा ना, आपका लखी कलर है ग्रीन और ट्राव चिप आपके लिए घर के बीच में निर्मान या सीडियां घर में रहते सदस्यों को भौतिक और अध्यात्मिक प्रगती में भादक बन जाती है चेक करें आप ट्राव के रोचक सफर में हमारी अगली राशी है स्कॉप्यो विश्चिक चले देखते हैं क्या है खास इस अबता विश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए इन थीन छारो खास के जरिए प्रोफेशन प्रण पर विश्चिक राशी वाले जात्कों लगातार हो रही और सफलताओं से निराश नहीं होना चाहिए कभी कभी गुच्छे की आखरी चावी ताला खोल देती है सदा सकारात्मक रहें दिस वीक आपकी सकारात्मक सोच और विजुलाइजेशन बदलाव चेंज लाएगी जरूर चेंज ओफ लाक फॉचून है आप निराश मत हो समय करवट ले रहा है बदल रहा है नौकरी पेशा वर्ट, प्रमोशन या न्यू जॉब आफर मिलने की योग है या वसाही चेंज ओफ वर्क प्लेट और बिजनस की संभावना है यदि आप लेधर, टेक्स्टाइल, फैशन, ट्रबर या ओथमोंबाइल इंडस्ट्री से जुरे शेत्रों में कारियों में व्यस्त हैं तो फॉचून वीख होगा यह आपके लिए हेल्ट एरिया में बैक पेन होने की संभावना है फ्रावल एरिया में बिजनस ट्रिप के प्लान्स बन रहे हैं इमोशनल फ्रांट पर विश्चिक राशी वाले जात को न सब बेखबर हैं, न होश्यार सब, गरज के मुताबिक हैं, किरदार सब, सही कहाना आपका लाखी कलर है पीच और ठैरो टिप आपके लिए, यदि जॉब या बिजनस में बहतरी और बढ़ोतरी लाना हो तो पांच गोमती चक्र लाल कपड़े में बान कर, अपनी दुकान या ओफिस में फ्राइडे के दिन, साड़े ग्यारा बजे के बाद लटका दें काम में बढ़ोतरी और बैतरी होगी, जरूर ठ्राइ करेंगे चिप ठैरो की रस्में सफर में हमारी अगली राशी है स्टाचिटेरियस धनू, चले देखते हैं यह सफ्टा, कैसा रहेगा, धनू राशी वाले जातकों के लिए इन तीन चैरो कार्स के जरिए प्रोफेशनल फ्रन पर धनू राशी वाले जातकों, दूसरे जितना सोच सकते हैं, उससे अधिक जोखिम लेना सुरक्षित है दूसरे जितना सोच सकते हैं, उससे अधिक सपने देखना व्यभारिक है और इस वीक धनुराशी बलेचात को आप जोखिम तो लेंगे जरूर और आपके उचे सपने सकार करने के लिए प्रयास और प्लानिंग भी करेंगे जरूर इस वीक आप प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स की ओर ध्यान केंद्रित करें अपनी वानी और गुस्से को में सयम रखें वरना तनाव और तक्रार बढ़ सकता है इस अपता न्यू जॉब ऑफर और आई बढ़ाने के अफसर पेश होने की संभावना है यदि आप आई लदर फूड मशीनरी ठीचिन फ्राशन से जुड़े कार्यों में व्यस्थ हो तो यवीक अनुकूल रहेगा आपके लिए हेल्थ एरिया में कर्मी के कारण स्किन अलर्जीज होने की संभावना है स्ट्रावल एरिया में हॉलिदे ट्रिप्स के फ्लाइंस बने हुए है इमोशनल फ्रांट पर धनुराशी वाले जाग को जरूरी नहीं हर रिष्टा बेवफाई पे खतम हो कुछ रिष्टे दूसरों की खुशी के लिए भी खतम करने पड़ते हैं सही कहाना आपका लखी कलर है पिंक और ठारो सिप्ट आपके लिए यदि आपके जीवन में रि टैरो के भविश्य के सफर में हमारी अगली राशी है केप्रिकॉन मकर चले देखते हैं क्या है खास इस अपता मकर राशी वाले जातकों के लिए इन्ठीन ठैरो कार्ट्स के जर्ये प्रोफेशनल फ्रेंट पर मकर राशी वाले जातकों जीवन में कच्छनाईया नुकसान पहुंचाने नहीं आती हैं बैकी ये हमारी छुपी हुई शक्तियां और समर्थ को बाहर निकालने में मदद करती हैं और दिस वीक मकर राशी वाले जातकों कच्छनाईयों से आप घीरे हो लेकिन लेकिन यही तो आपकी विशेशताएं प्रतिबाएं और शक्तियों को भारेंगी आप सकारात्मक सोच बरकरार रखें आपको जल्द कच्छनाईयों से सल्यूशन और छुटकारा मिल जाएगा इस वीक आपके इंटुएशन्स प्रबल हैं इन पर गौर करें यह सहीद गाइडिन्स रास्ता और सुरक्षा देंगे इस कच्छनाईयों के दौर में हिम्मत न हारें समय है जल्द बदल जाएगा यदि आप वुड, मशीनरी, लेधर, कंस्रक्शन, ग्लास, मेथल, और्ट तम रहेगा आपके लिए हेल्द एरिया में प्रेट सम्मंदित परिशानियां सता सकती हैं, ट्रावल एरिया में बिस्स ट्रिप ओन हैं, इमोशनल फ्रन पर मकर राशी वाले जात को सहम सी गई है ख्वाइशें, जरूर तो ने शायद उनसे उची आवाज में बात की होगी सही कहाना, आपका लखी कलर है ग्रे और ठारो टिप आपके लिए, यदि आप सफलता जीवन के हर एक पहलू में चाते हो, तो हर शनिवार साटेडे, सुभे एक नारियल तोड़े, सफलता आपके कदम चुमेगी, ठ्राइखरे जरूर चारो के रहस्में सफर में हमारी अगली राशी है, क्वेरियस, कुम, चले देखते हैं कुम राशी वाले चात्कों की किस्मत में कौन से तीन चारो काज निकलते हैं? प्रोफेशनल पर कुम राशी वाले जात्कों, जब मन में एक लक्ष पर स्थिर है, तब यह सुर्रक्षित है, तनाव से मुक्त है, एक आगरता से सक्षम है, और यही है आपका यह वीक की भविश्यवानी और प्रेडिक्शन, मन तनाव मुक्त रहेगा, और लक्ष के प्र चिंतन मन्थन से प्रोफेशनल प्रंट पर कदम आगे बढ़ाएं, ताकि लॉसेज नुकसान ना हो, यह सबता लाया है नए अफसर, उपर्चुनिटीज ऑफ अद्वान्स्मन के, तो चले तयार रहें, यदि आप मेरिकल, रियल एस्थेट, फैशन, कंस्ट्रक्शन, मिश स्ट्रिप के प्लान्स बने हुए हैं, इमोशनल प्रंट पर कुम्राशी वाले जाग को, शक्त केवल चुकते हैं, खामोशियां मार देती हैं, सही कहाना, आपका लगी कलर है बेज, और ठारो चिप आपके लिए, यदि कॉट केस मुकदमों में विक्ट्री जीत हासल करना चाते हो, तो अपने जेब में पांच गोमती चक्र रखें, और अधालत में एंटर करते वक्त, राइट फुट्स, दाइना पैर पहले रखें, जीत आपकी अवश्य होगी, ठ्राइ करें जरूरूर। प्रोफेशनल फ्रेंट पर मीन राशी वाले जात को, जो कुछ हमारा है, वो हम तक आता है, यदि हम उसे ग्रहन करने की शमता रखते हैं, और दिस ट्वीक मीन राशी वाले जात को, आप ग्रहन करने की शमता रखते हैं, कार्ज दर्शाते हैं, और जीत और सेलिप्रेशन भी बताते हैं, professional relationships भी सुद्रेंगे और नए लोगों से संपर्क और कार्य सापित होंगे, new professional relationships, new experiences, new attitude रहेगा दिस वीक, तो जाहिर है professional front पर changes definitely होंगी, your changes आपकी लाइफ में positivity और प्रगती लाएंगे, और साथ में किसमत से मिलती चीजें, ग्रहन करने की शमता बढ़ाएंग यदि आप import export electronics, wood furniture, chemical industry से जुरे शेत्रों में कार्य करने हो, तो यह वीक शमता फुल वीक रहेगा आपके लिए, health area में dental problems होने की संभावना है, travel area में business trip on है, emotional front पर मीन राशी वाले जात को, काबिल लोग न तो किसी को दबाते हैं और न किसी से दबते हैं, सही कहाना, आपक तारो टिप आपके लिए, जल्ग विवा संपन हो, उसके लिए 11 शुक्रवार तक पीली दाल और गुड़ गाई को खिलाए, और फिर wedding cards चपाए A few lines आपके लिए viewers on tarotos time, करम की गठ्री लाग के, जग में फिरे इंसान, जैसे आ करे वैसा भरे, विदी का यही विदान, करम करे किस्मत बने, जीवन का ये मर्म, प्रानी तेरे भाग्य में तेरा अपना कर्म, आशा है आपका हर शन मंगल मैरे, समय अनकूल हो, स्वस्त र मिलें, मिलेंगे फिर same time on tarot times with Sai Anjali.